हेलो माई दियर स्टूदेंट्स वेलकम तो माई चैनल आज इस वीडियो में आपके साथ मैं डिस्कस कर रहे हूं ग्रेट टैन एरिथमेटिक प्रोग्रेशन का प्रॉब्लम सम तो ये वाला सम है थोड़ा सा ट्विस्टेट दिया हुआ है आपको समझना है कि कैसे करना है तो 1-2 तो एक AP है एरिथमेटिक प्रोग्रेशन के एक सीक्वंस है वह सीक्वंस हमें नहीं दी है हमें क्या दिया है ऐं टम किस तरीके से दिया है 5N-2 तो जो हमारा nth term है TN है वो क्या है 5N-2 अब इसमें समझना है थोड़ा सा trick है अब nth term अल्यडी हमें दे दिया है तो हम उसमें से क्या निकाल सकते हैं n की value डालेंगे 1 मतलब first term हमारा निकलेगा अगर n की value हम लेते हैं n की value 1 लेंगे तो हमारा first term निकलेगा n की value अगर हम 2 लेंगे तो हमारा second term निकलेगा जब हमारा first term और second term निकल जाएगा तब हम क्या करेंगे first term हमारा already इस value से निकल जाएगा first second term निकलेगा तो हमारा common difference निकल जाएगा तो मतलब first term निकलेगा तो हमको A की value मिल जाएगी common difference निकलेगा तो हमको D की value मिल जाएगी जब A और D की value मिल जाएगी तो T19 T19, 19 term निकालने के लिए हम T19 is equal to A और D की value डालके 19 term जो है वो निकाल लेंगे तो इस तरीके से जब भी आपको exam में question मिले question को 3 times 4 times पहले अच्छे से read करिए उसको समझे कि हम उसमें कैसे further solve करेंगे think करिए 2 seconds के लिए फिर उसको solve करना start करिए तो इस तरीके से पहले समझना है question को तो अब हम start करते हैं solve करना TN क्या दिया है TN is equal to 5N minus 2 तो हम N की value डालेंगे 1 मतलब first term हुआ वो तो first term में इसलिए 1 value डालेंगे TN की तो क्या हो जाएगा N into 1 मतलब 5 into 1 minus 2 तो 5 minus 2 एक term positive एक term negative है इसमें तो क्या होगा subtract पर sign लगेगा बड़े नंबर का तो 5 minus 2 is 3 तो T1 is plus 3 second term second term कैसे निकलेगा second term है हमारा यहाँ पे TN की value डालेंगे 2 तो T2 क्या है हमारा 5N N की value डालेंगे 2 तो 5 into 2 minus 2 तो 5 तो is 10 minus 2 एक number है subtract और एक number है positive तो क्या करेंगे subtract करेंगे तो 10 minus 2 होता है 8 बड़ा number है 10 उसका value है positive तो T2 is हमारा plus 8 अब यहाँ पे समझें यह हमारा first term निकला तो हमारा A क्या निकल गया A is equal to 3 निकल गया हमारा यह T2 हमारा second term निकला तो second term minus first term इस तरीके से अगर हम करेंगे तो हमारा common difference निकलेगा तो 8 minus 3 is 5 one term is positive one term is negative तो operation हम क्या करेंगे negative subtract answer I have 5 sign लगेगा बड़े number का तो plus 5 D is equal to plus 5 ठीके A की value निकल गई D की value निकल गई बहुत easy हो गया आप अब हमें 19th term की value निकलना है तो T19 डालेंगे formula अब हमारे पास already हमें पता है A plus 19 minus 1 D so N की value 19 इसलिए यहाँ पे है 19 N की value जो भी होगी वो यहाँ पे डालेंगे ठीक है तो 19 minus 1 is 18 A की value 3 D की value 5 18 5 is 90 and 3 as it is so T19th term है हमारा 93 I hope आपको यह clear हो गया थोड़ा सा twisted form में दिया है यह sum पर easy है क्योंकि formula जो यहाँ पे use करना है पूरे chapter में वो एक ही है यह TN वाला तो उसको अगर आप अच्छे हिस से समझ लेते हो तो यह chapter बहुत scoring है I hope आपको यह video समझ में आया होगा समझ में आया है तो like करें शेयर करें subscribe करें thank you and thanks for watching करेंगे जयरे ए कर पिंदीट